तो क्रिश्चियनिटी को बहुत दृढ़ आधारों पर ईश्वर के अंदर आदमी की फेथ को, पूरी फेथ जमाने, पक्का दृढ़ विश्वास लोगों का जमाने के लिए ऑगस्टाइन ने अपनी सारी फिलॉसफी लिखी, लंबी चौड़ी फिलॉसफी। लेकिन हुआ क्या कि ऑगस्टाइन के बाद भी चार सौ अड़तीस में ऑगस्टाइन की डेथ हुई थी, तभी रोमन एम्पायर का फॉल हो गया। जर्मनी के जो बर्बर कबीले थे उन्होंने रोमन सल्तनत को लूट लिया। वो सारे लुटेरे थे। बर्बर का शब्द ही अंग्रेज़ी में उनके लिए आता है, जो बहुत जालिम हो, कट्टर जालिम हो, पापी हो, लोगों को मारने वाले हों, खून चूसने वाले हों, उसके लिए बारबेरिक का इस्तेमाल आता है। तो ये बर्बर जाति जो थी बड़ी ऐसी थी जो जानवरों जैसी थी बिल्कुल। इसने ईरान, यूनान की उसको तबाह कर दिया, यूनान नहीं रोम की। जब रोमन एम्पायर तबाह हो गई तो चारों तरफ लॉलेसनेस फैल गई, क्योंकि बर्बर लोग लुटेरे तो थे, नेगेटिव तो काम तो कर दिया उन्होंने कि इतनी बड़ी एम्पायर के नीचे लोग पिस रहे थे, उनको स्वतंत्र करा दिया, सारे देश स्वतंत्र हो गए रोमन के हटते, लेकिन लॉलेसनेस फैल गई। और उस लॉलेसनेस का क्या हुआ कि अब या तो लोग फेथ हट जाएंगे, धर्म से भाग जाएंगे, या चर्च को भी लूट लेंगे। तो उसके कारण से हुआ कि चर्च के हाथ में एक और जिम्मेदारी देनी पड़ी, वो थी लॉ कायम करना। लॉ बनाओ और उसको कायम करो तुम, क्योंकि राजा, और राजा भी चर्च के राजा इतने कमज़ोर हो गए थे कि वो भी चर्च के अधीन हो गए। वो चर्च से, पोप से डायरेक्टिव लेने लगे कि बचाओ, हमें बचाओ, ये जनता जो है तो सब लुटेरों के हाथ में चली गई। तो चर्च फिर कहता था कि ऐसा ऐसा करो, और जब ऐसा ऐसा करोगे तो लोग जो है, जो पापी हैं उनको पनिश करो, जो अच्छे लोग हैं उनको किंगडम ऑफ क्राइस्ट, क्राइस्ट में भेजो। तो राज भी बड़े क्षीण हो गए, हल्के हो गए, तो चर्च की पावर बहुत ज़्यादा बढ़ गई। चर्च को ये डबल काम करना पड़ा और चर्च की पावर बहुत बढ़ गई। इसका परिणाम अच्छा भी हुआ और ख़राब भी हुआ। अच्छा तो ये हुआ कि जो लॉलेसनेस फैल गई थी उसको कंट्रोल की जिम्मेदारी जब चर्च के हाथों में चली गई तो चर्च ने अपने लीगल जो धार्मिक लोग थे उन धार्मिक लोगों को ये पावर दे दी कि तुम राजनीतिक पावर भी इस्तेमाल कर सकते हो, तो लॉलेसनेस नहीं होने दी। लेकिन नुकसान क्या हुआ कि जब चर्च की पावर बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो चर्च में भी करप्शन पहुंच गई। Power corrupt and absolute power corrupt absolutely, तो चर्च का भी पतन हो गया। तो जब ये ऑगस्टाइन मरे उसके बाद क्रिश्चियनिटी ने कोई बड़ा थिंकर पैदा नहीं किया, सब चीज़ चर्च के आधार हो गई और चर्च ने पाबंदी लगा दी थिंकिंग पर, फ्री थिंकिंग बंद।
चार सौ अड़तीस के बाद जा कर के दसवीं सदी में दस सौ चौंतीस, यानी 600 साल बाद एक और आए सेंट एंसलम एनसलम एनसेलम। ये भी एक बहुत बड़े पादरी थे, लेकिन इनका दर्जा ऑगस्टाइन जितना नहीं था। इन्होंने बहुत सारी चीज़ें ऑगस्टाइन से ले ली। ईश्वर के जो विश्वास थे, उनके नाम बदल दिए, जो प्रमाण दिए थे। हम लोग ईश्वर की तरफ़ जाना चाहते हैं, कोई सत्ता ऐसी है, उस सत्ता के बारे में हम समझते हैं नित्य सत्य है। अब चूँकि सब लोग कॉमन सेंस इस बात को मानती है, और ये कॉमन सेंस के विचार में आइडिया है, किसी एक व्यक्ति का आइडिया नहीं है तो इस आइडिया का उत्पन्न करने वाली कोई यूनिवर्सल चीज़ होगी। इसको ऑन्टोलॉजिकल आर्गूमेंट नाम दे दिया उन्होंने, सत्तामूलक आर्गूमेंट। तो वही आर्गूमेंट जो ऑगस्टाइन ने और तरह से दी, इन्होंने और नाम से दे दिए। तो एंसलम जो है, उन्होंने कोई नई चीज़ नहीं कही और उन्हीं बातों को रिपीट किया कि आप ईश्वर की प्लेजर, ईश्वर का प्लेजर, ईश्वर की कृपा किसी तरह से प्राप्त करने की कोशिश करो तो आपको किंगडम ऑफ़ शैतन से निकल करके सिटी ऑफ़ गॉड में जाने का रास्ता मिल जाएगा। ये रास्ता प्रशंस कर दिया सेंट एंसलम ने कि अगर आप ईश्वर पर विश्वास विश्वास रखोगे, परमानेंटली उसकी शरण में आओगे और वही काम करोगे जो ईश्वर ने तुम्हारे लिए प्रेस्क्राइब किए हैं, होली बाइबल में तुम्हें जो डिक्टेट दिए हैं, जो तुम्हें आदेश दिए हैं होली बाइबल में, उनका ही तुम पालन करोगे तो इस किंगडम से निकल करके जो शैतान की किंगडम है, जो पाप की दुनिया है, इस पाप की दुनिया से निकल करके आप सिटी ऑफ़ गॉड में या जहाँ का मालिक क्राइस्ट वहाँ पहुँच जाओगे। और जब क्राइस्ट की शरण में पहुँच जाओगे तो क्राइस्ट आपके सारे गुनाहों को ईश्वर से माफ़ करा देगा। क्राइस्ट कहेगा कि इसके गुनाह जो भी इसने पाप किए हैं उसकी सज़ा मुझे दे ले, मैं इसके पापों के लिए फांसी पे चढ़ने को तैयार हूँ, मैं सलीब पर लटका रहूँगा जब तक दुनिया चलेगी, इसके गुनाह माफ़ कर दे। तो उसके गुनाहों को अपने ऊपर लेकर के ईसा मसीह माफ़ करा देंगे। तो एंसलम ने कोई नई बात नहीं की, लेकिन एंसलम के बाद फिर वो डार्क एज आ गया। दसवीं, दस सौ छत्तीस ईस्वी में एंसलम ने भी बात कही थी। उसके बाद और कोई आदमी फिलोसफिकल थिंकिंग वाला पैदा नहीं हो सका। तो सेंट एक्विनिस पैदा हुए इनके 300 साल बाद।
और सेंट एक्विनस जो थे, उन्होंने भी कोई सिवाय इसके कि उन्होंने क्रिश्चियनिटी की जो मूल सिद्धांत थे क्रिश्चियनिटी के जैसे ईश्वर सबसे बड़ी बात जो थी कि ईश्वर जो है वो साक्षात लव है। क्रिश्चियनिटी ईश्वर को इसी रूप में देखती है। ईश्वर साक्षात प्रेम है, वो हर एक से प्रेम करता है। इसलिए वो अपने जो जिनसे वो प्रेम करता है उनको दंड नहीं देता। ये रिफॉर्मिस्ट थ्योरी ऑफ पनिशमेंट यहीं से आई। आप पापियों को रिफॉर्म करो। एक पापी को आपने रिफॉर्म कर लिया तो वन ह्यूमन गेंड, और एक पापी को मार दिया तो वन ह्यूमन लॉस्ट। एक आदमी को जिसने मार दिया वो दोबारा ज़िंदा नहीं हो सकता। और जो आदमी आज पाप कर रहा है आपने उसको क्षमा कर दिया, तो इन्होंने वही ईसा मसीह वाली बात कह दी कि अगर कोई आदमी मेरे एक गाल पर चांटा मारता है तो मैं दूसरा गाल भी उसकी तरफ मार दूंगा कि आप इस पर ही चांटा मारो। और फिर इसको कहूँगा कि अब आप थक गए चांटा मारते मारते, अब मैं अपना गाल आपकी तरफ बढ़ा रहा हूँ तो हाथ खींच लेगा कि अब मेरे अंदर शक्ति नहीं रही। Then you will gain his heart. उस आदमी का दिल जीत लोगे, वो आपके चरणों में गिर जाएगा। और इसलिए क्रिश्चियनिटी ने घोषणा की कि अगर आपने एक हार्ट जीत लिया, एक आदमी का दिल जीत लिया, तो एक सल्तनत जीतने से ज़्यादा है। आप एक राज्य को जीतना चाहते हो कि मैं इस राज्य को जीत लूँ, कितने आदमियों का खून बहाओगे, कितने आदमियों को मारोगे, लेकिन और फिर भी कुछ प्राप्त नहीं होगा। By sword they come, by sword shall they go, Isa Masih कह रहे हैं। जो आदमी तलवार के द्वारा अपने किसी को अपना गुलाम बनाते हैं, कल उससे बड़ी कोई तलवार आ गई तो तुम्हें गुलाम बना लेगी वो। तो इसलिए तलवार से अपना गुलाम मत बनाओ, अपना गुलाम कैसे बनाओ? प्यार से। और आपने अगर किसी अपने दोस्त को दुश्मन बना लिया तो you committed evil, वो सबसे बड़ा पाप हो गया। तो इन्होंने वो क्रिश्चियनिटी के जो मूल फंडामेंटल प्रिंसिपल थे उन्हीं की व्याख्या करने वाले, इसको हम इसलिए लोग इनको मानते तो हैं सेंट एक्विनस को, ये इसने फ़िलासफ़ी की बातें की, लेकिन हम ये कह सकते हैं ये तो कथावाचकों की तरह बाइबल के एक्सप्लेन करने वाले थे, ये एक्सप्लेन एक्सप्लेनेटरी थे, स्वतंत्र चिंतन इन्होंने नहीं किया बिल्कुल। तो क्रिश्चियनिटी के स्वतंत्र चिंतन से फिलॉसफी बिल्कुल मर गई। It was the death of philosophy. Philosophy मर गई और दम तोड़ गई और कोई फिलोसफर पैदा नहीं हुआ। यहाँ एंड ऑफ the philosophy हो जाती है। अब हम फिलॉसफी को ज़िंदा जब करेंगे जब नया युग आएगा।
उस नए युग को श्रेष्ठ करने वाले जो व्यक्ति होंगे उनका नाम आज ले लेते हैं हम, लेकिन उनकी थ्योरी बहुत लंबी चौड़ी है। लेकिन उनको प्रेरणा कहाँ से मिली? फ्रांसिस बेकन जो थे, उन्होंने Novum Organum, new method, new way, new नया रास्ता, ये कहाँ से मिली? गैलीलियो से। गैलीलियो था गैलीली का, उसने दूरबीन बनाई और उस दूरबीन से उसने दूर तक देखना शुरू किया। अब जो हमारी आँखें हैं वो तो यहीं तक का देख सकती हैं। इसने देखा, आकाश की तरफ को देखा तो इसे चीज़ें गोल गोल दिखाई दी सारी। एरिस्टोटल कहते थे कि जो सितारे हैं सर्कल में घूम रहे हैं, इसको लगा कि वो तो इलिप्टिकल है उनका रास्ता तो। तो इसने कहा कि ज़मीन चपटी नहीं है, ज़मीन गोल है। चर्च ने कहा इसे पकड़ लो, पकड़ लिया। और उन्होंने कहा ये जो इसका इंस्ट्रूमेंट है इसके हाथ में, this is the instrument of Satan, शैतान ने इसके हाथ में दिया है, इसलिए इसे तोड़ दो, नाश कर दो। तो गैलीलियो ने एक रास्ता खोल दिया लोगों की थिंकिंग के लिए। धर्म के चंगुल से फ्री थिंकिंग को छुटकारा दिलाओ। धर्म ने एक जो टोपी हमारे सिर पे लगा दी है कि आप इस टोपी से बाहर नहीं निकल सकते, आपका सर इस टोपी से बाहर ग्रो नहीं करेगा। तो गैलीलियो ने वो टोपी उठा के जब फेंक दी तो बेकन ने कहा कि अब ये करो कि हम गैलीलियो की तरह मर सकते हैं लेकिन फ्री थिंकिंग नहीं सोच सकते। तो फ्री थिंकिंग का रास्ता अब खुल गया और ये डार्क एज ख़त्म हो गया। डार्क एज तो वैसे हम फिलोसफी के लिए कहते हैं, ईसाइयत के लिए तो ग्लोरी का एज है वो, क्योंकि लोगों ने ईसाइयत को इतना बढ़ा दिया कि किसी की बोलने की हिम्मत ही नहीं होती थी। तो ईसाइयत वाले तो इसको गोल्ड एज नहीं, वो कहने कहेंगे नहीं कहेंगे डार्क एज। हम फिलोसफी वालों ने इस एज का नाम रखा है डार्क एज, क्योंकि इसमें कोई फिलोसफिकल थिंकिंग नहीं हो सकी। तो अब हम इस डार्क एज से निकल कर के आए हैं, नए मॉडर्न एज में चलेंगे, नया ज़माना बदलेगा और इस, इसको बदलने वाले हमारे फ्रांसिस बेकन आएंगे, जो लिटरेचर के भी बड़े ऊंचे आदमी थे और फिलोसफी में भी उन्होंने एक नया सिद्धांत दुनिया को दिया। तो आज हम बेकन को इसलिए शुरू नहीं कर रहे कि बेकन की थ्योरी जो है, न्यू नया रास्ता जो दिया, न्यू ऑर्गेनिज्म, न्यू मेथड, वो काफ़ी एरिस्टोटल के लॉजिक की तरह वो भी लंबा है, तो इसलिए अभी शुरू नहीं करते, बाद में शुरू करेंगे।